Today I am going to tell you about the theory of classicalconditioning, जिसे इवान वी पावलोव, जो कि एक रशियन फिजियोलॉजिस्ट थे, उन्होंने इस थ्योरी को दिया था। और ये एनिमल्स पर एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए फेमस थे और इस थ्योरी में इन्होंने एक डॉग को लेकर एक्सपेरिमेंट किया था और इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था 1904 में। उनके जो वर्क थे डाइजेस्टिव प्रोसेसेस पर उन्होंने जो वर्क किए थे उनके लिए। यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं पिक्चर में कुछ फूड आइटम्स दिखाए गए हैं, तो इन्हें देखकर आपको ऐसा लगेगा कि आपके मुंह में पानी आ गया है। ऑटोमेटिकली फूड को देखते ही आपको हंग्री फील होगा। इसी तरह उन्होंने एनिमल पर एक्सपेरिमेंट करके, एक डॉग पर एक्सपेरिमेंट करके थ्योरी बनाई थी। जैसे इस पिक्चर में आप देख सकते हैं, ये जो डॉग है इसको एक, इसको ऐसे केज टाइप में बंद कर दिया गया है और इसके ऊपर एक बेल लगाई है, जिसका मतलब अभी कोई आ, आपको मतलब समझ नहीं आएगा कि बेल क्यों लगाई गई है। और इससे ही आगे आप देखें तो कनेक्ट किया हुआ है इसको, आ, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको ऐसे यहाँ कनेक्ट किया गया है फूड से। यहाँ पे जो है वो फूड है, फूड से इसको कनेक्ट किया गया है। तो इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने आ, किया कि जब भी वो डॉग को, जब भी वो डॉग हंग्री फील करता था तो वो फूड को दूर रखते थे और पहले जो ये बेल लगाई गई है इसको बजाया जाता था और इसको बजाने के तुरंत बाद फूड को लाया जाता था और डॉग फिर खाना खाता था। तो इससे डॉग के अंदर एक लर्निंग डेवलप हुई कि बेल बजाने का कोई रिलेशन है फूड के आने से, इसलिए जब भी बेल बजती थी तो उसके बिहेवियर में आ गया था कि वो बेल बजते ही वो समझ जा रहा था कि अब उसके पास फूड आएगा। इसी एक्सपेरिमेंट के थ्रू इसमें कुछ साइंटिफिक टर्म्स यूज़ की गई है, जैसे natural stimulus, unconditioned stimulus. Stimulus और रेस्पॉन्स, ये दो चीज़ें होती है। स्टिमुलस जैसे अगर आप यार आप अपने किसी फ्रेंड से मिलते हैं तो वो फ्रेंड आपके लिए स्टिमुलस है, बट आप उससे मिलने के बाद क्या रेस्पॉन्स करते हैं, क्या आपका वो कोई ओल्ड फ्रेंड है या कोई ऐसा फ्रेंड है जिसको आप, जिससे आपने ज़्यादा कभी बात नहीं की, तो वो डिपेंड करता है, उसी तरह आप रेस्पॉन्स करेंगे। तो वो ही स्टिमुलस होते हैं। तो नेचुरल और अनकंडीशन स्टिमुलस जो हमारे सामने होता है, जैसे इस जो थ्योरी है इसके अंदर जो फूड है वो नेचुरल स्टिमुलस है। फूड बेसिकली उसको डॉग को दिया ही जाता है, हमेशा फूड दिया जाता है। आ, बात करें न्यूट्रल स्टिमुलस की, जैसे आप किसी आ, स्ट्रेंजर से मिलेंगे तो आप कोई रिस्पॉन्स नहीं करेंगे अगर, क्योंकि आप उसको जानते नहीं हैं, तो ये आपके लिए एक न्यूट्रल स्टिमुलस हुआ। इसी तरह अगर डॉग को के ऊपर वो घंटी बजाई जाती है और फिर उसको फूड नहीं दिया गया, उसका कोई रीज़न नहीं है, तो जो बेल है वो डॉग के लिए न्यूट्रल स्टिमुलस ही हुई, क्योंकि उससे उस डॉग पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। कंडीशनड स्टिमुलस ये है जब किसी स्टिमुलस को एक कंडीशन दे दी जाती है, जैसे वैसे बेल जो है वो एक न्यूट्रल स्टिमुलस है, बट इस थ्योरी के अंदर बेल के तुरंत बाद जब वो बेल बजाई जाती थी उसके तुरंत बाद फूड दिया जा रहा था डॉग को, तो बेल जो है वो कंडीशनड स्टिमुलस बन गई। तो वो इस थ्योरी के अंदर हम बेल को एक कंडीशनड स्टिमुलस कहेंगे, क्योंकि वो एक कंडीशन दिखाती है कि अगर बेल बजती है उसके बाद फूड आता है। अनकंडीशनड रिस्पॉन्स, अनकंडीशनड रिस्पॉन्स आप बोल सकते हैं जैसे अगर जो बेल है उसके साथ फूड को रिलेट नहीं किया गया, बेल बजाई और उसके बाद फूड नहीं आया या फिर कुछ भी नहीं हुआ, तो डॉग जो है वो बेल के बजने पर कोई रिस्पॉन्स नहीं करेगा, उसे ही हम अनकंडीशनड रिस्पॉन्स बोलेंगे। अब देखते हैं हम कंडीशनड रिस्पॉन्स। कंडीशनड रिस्पॉन्स हम ऐसे समझ सकते हैं कि जब वो जो बेल है वो बजाई जाती है उसके बाद फूड आता है, तो अगर यही प्रोसेस बार बार रिपीट किया गया तो डॉग अब बेल बजते ही समझ जानता है कि उसके पास फूड आएगा और वो तुरंत एक्टिव हो जाता है, तो एक कंडीशनड रिस्पॉन्स हुआ। अब यहाँ पे डायग्राम की हेल्प से आप समझ सकते हैं, ये यहाँ पे अनकंडीशनड स्टिमुलस है जो फूड है, और ये अनकंडीशनड रिस्पॉन्स है, और ये यहाँ पे बेल दिखाई गई है, डॉग है, इनका कोई रिस्पॉन्स नहीं है, बट जब बेल को अनकंडीशनड स्टिमुलस इसके साथ एसोसिएट किया गया तो एक अनकंडीशनड रिस्पॉन्स आया, और फिर यही जो बेल है वो कंडीशनड स्टिमुलस के रूप में बन गई और एक कंडीशनड रिस्पॉन्स आने लगा। इसी तरह एक अनकंडीशनड सिचुएशन को कंडीशनड बनाया गया इस थ्योरी के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं बेल के बजने के तुरंत बाद ही जो डॉग है उसके मुंह में पानी आने लगता है, वो समझ जाता है कि अब उसके पास फूड आएगा। अब देखते हैं classicalconditioning में यहाँ पे जो जो चीज़ें बताई गई है उनको हम देख लेते हैं। हम्म, जैसे इसमें बताया गया फूड जो है वो अनकंडीशनड स्टिमुलस है और जो सलाइवा है वो अनकंडीशनड रेस्पॉन्स है, क्योंकि उसमें कोई कंडीशन नहीं लगाई गई है। फूड को देखते ही वो नेचुरल है कि उसके जो डॉग है उसके माउथ में सलाइवा आ जाता है। साउंड ऑफ बेल वो न्यूट्रल स्टिमुलस है, हमने पढ़ा ना, वो न्यूट्रल, न्यूट्रल है, अभी उसका कोई यूज़ नहीं है, और नो सलाइवा, उससे कोई सलाइवा प्रोड्यूस नहीं होता, डॉग पर उसका कोई इफेक्ट नहीं होता। बट जब हम साउंड ऑफ बेल को फूड के साथ एसोसिएट करते हैं, लिंक करते हैं, तो कंडीशनड स्टिमुलस अनकंडीशनड स्टिमुलस के साथ जुड़ने के बाद एक अनकंडीशनड रिस्पॉन्स देता है, सलाइवा देता है। मतलब इसी तरह जो फाइनल इसमें जो रिजल्ट आता है वो साउंड ऑफ बेल के साथ सलाइवा का आता है कि साउंड ऑफ बेल बजते ही जो डॉग है वो हंग्री फील करता है, उसके मुंह में पानी आ जाता है। तो कंडीशनड स्टिमुलस अब कंडीशनड रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करता है। अब डेफिनेशन की बात करें तो classicalconditioning may be defined as a process in which a neutral stimulus by pairing with a new natural stimulus acquires all the characteristics of natural stimulus. वो जब न्यूट्रल को भी हम नेचुरल के साथ जोड़ेंगे, न्यूट्रल यहाँ पे बेल की बात की है और नेचुरल फूड की बात की है, तो वो नेचुरल जो स्टिमुलस है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स एक्वायर करेगा। नेचुरल की कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पर थी कि जो डॉग है वो फूड को देखते हुए उसके मुंह में सलाइवा प्रोड्यूस होता था और न्यूट्रल से उससे कोई असर नहीं होता था। बट जब बेल जो एक न्यूट्रल स्टिमुलस है उसको फूड के साथ अरेंज किया गया, रिलेट किया गया, तो फिर उसको नेचुरल इस रेस्पॉन्स जो है वो दिया डॉग ने, उसके माउथ में सलाइवा प्रोड्यूस होने लगा। अब हम ये यहाँ पे जैसे साउंड ऑफ बेल, ये यहाँ पे न्यूट्रल स्टिमुलस और जो फूड है उसकी कोई कंडीशन थी, वो फूड तो नेचुरल स्टिमुलस है, साउंड कंडीशनड थी, यहाँ पे हम ये कह सकते हैं। और जो स्टेजेस भी होती है classicalconditioning की वो यही है, एक बिफोर कंडीशनिंग जहाँ पर सिर्फ फूड और डॉग है कि फूड को देखते ही डॉग के माउथ में सलाइवा प्रोड्यूस हुआ। ड्यूरिंग कंडीशनिंग जब वो बेल और फूड के साथ उसका जो प्रोसेस है वो रिपीट कराया गया बार बार ताकि वो बेल को अपने फूड के साथ एसोसिएट या लिंक कर पाए। आफ्टर कंडीशनिंग हम समझ ही गए कि जो न्यूट्रल जो स्टिमुलस था उससे भी एक नेचुरल रेस्पॉन्स हमें मिला। अब बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ classicalconditioning। इस थ्योरी की applications क्या-क्या रही है, जैसे डेवलपिंग गुड हैबिट्स, हम इससे डेवलप कर सकते हैं ह्यूमंस में या एनिमल्स में, जैसे कि एक प्रो, जो प्रोसेस है उसको बार-बार रिपीट करते जाए तो वो एक हैबिट बन जाती है। इसी तरह हम गुड हैबिट डेवलप कर सकते हैं। Breaking of bad habits and elimination of conditioned fear, bad habits को भी ब्रेक कर सकते हैं और जो कंडीशनड फियर होते हैं उनको भी एलिमिनेट किया जा सकता है। इससे एनिमल्स की ट्रेनिंग भी की जा सकती है और साइकोथेरेपी में भी इसको यूज़ किया जाता है। बार-बार एक प्रोसेस को रिपीट करके जो पेशेंट्स हैं उनको ठीक किया जाता है। Developing positive attitude, positive attitude भी इससे डेवलप किया जाता है और टीचिंग अल्फ़ाबेट्स भी हम सिखा सकते हैं। तो ये इसकी applications हुई। नेक्स्ट वीडियो में हम और भी जो लर्निंग की theories हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you, please like, share and subscribe the channel.